अभी सुबह का बज रहा है करिबन साइब और में हूँ बदरपूर के पास एक सिट्रेशन मंदीर है वहाँ पर यहाँ पर मेरे पिछे जो है ना जहाँ पर पानी ज्यादा आपको दिखाई दे रहा है यहाँ बीच पर नदी है लेकिन इतना पानी हो चुका है पता नहीं चल मतलब पूरा हर देगा पानी है हर गर में पानी पोच चुका ही आप और यहाँ पे ही सिद्धेशर मंदीर जो मंदीर अभी फिलाल कंस्ट्रक्शन पे लेकिन निचे का पार जो पानी हो जाता है बोलके ऊपर में यह मंदीर को बनाया जा रहा है तो यह अंडर पानी है यह पुरा एक यहां से लेकर पूरा शिल्चर पर एसा है यह है यह है शिद्धर्शर मंदीर यहां पे हनुआन जी और शिव्जी का मूर्ति है सापने और नेचे दुर्गमाता का मंदीर है शाधिया भी यहां पे होता है और यह मंदीर पूरा पानी मतलब मंदिर के नीचे से पूरा पानी है चैनल मंदेर भी रोट से तोड़ा नीचे है और यह आप देख सेक्क्त हो कि इतना पानी यहां पर जितने भी लोग है लोगों का घर है उन सब के घर पर पानी बुश चुका है और यह लोग नाव से मतलब निकल रहे बाहर सेजिरिया पर पहुच रहे है जोस्तों यह आप देख सकते हो जैसे कि मैंने बताया नाव से सभी लोग आ रहे हैं घर से निकल के मतल उन लोग को निकला जा रहे हैं सभी कुछ आसपास के कुछ लोगों ने मिलके साथ आट नाव लेके सभी को निकाल रहे है जोस्तों इसी एरिया पे पेटल पर जहाँ पडनी मतलब पहुच चुगा है मतलब पानी पीचे पुरा आप देख सेकते हो जैसे agree पानी ओड़ चुका है पेटल पर तो अर्शा हाल है पुरा प्लड आपके से तो इसको प्लड के सेकते हो प्लड करो पेटल पर का कुछ हिस्सा जो पानी पे है जैसे कि मैंने अभी दिखा रहा हूं आप वड़ियो पर देख सकते हूं यह देखिए इस तरफ का पार्ड और यह रोड जो नदी का पानी और बारिश का पानी, मतलब समझ में नहीं आ रहा है यहां पर किसका पानी है और तो यह रोड भी पानी हलका हलका उपर उट चुका है और बारिश अभी खिलाल कम रुका हुआ है अगर दुबारा बारिश गिरेगा तो इलेफिनेटली रोड के उपर पूरा पानी हो जाए अभी भी कुछ हिस्सों पर पानी है और कुछ हिस्सा जो है थोड़ा सेफ है तो यह देखें यह सामने जो अभी पोटो दिखाई जा रहा है यहां पर पानी पूठ चुका है रोड अभी तो फिलाल बारिश नहीं हो रहा है लेकिन जैसा वेदा रहे बारिश गिरने का दुबरा चांस भी है और बारिश गिरेगा तो और ज्यादा डेंजर सिच्वेशन आ जाएगा कि कि हर जगह में पानी है अभी देखिए रोड के उपर पानी कैसे फ्लो हो रहा है और य यह जो जगह आप देख रहो जहां पर पानी है नॉर्मली इस जगह पर पानी होना बहुत नामुम्किन होता है लेकिन इस बार के बारिश पर यहां पर पानी हो चुका है और उस तरफ जो आप देख रहो बारिश पाहड के उपर तो यह एक पेपर मिल है जो पांस ग्राम म से तो यह देखिए ऐसा दिखने में काफी खुपसरत लग रहा है लेकिन उसमें दिक्कत भी लोगों को बहुत ज्यादा हो रहा है तो इस वीडियो में इतना तक है दोस्तों बहुत जल्द मिलते हैं और एक में ब्लॉग के साथ तब तक आप लोग अपना धियान रखना साइ झांस एकस वर वांस वाटिस वीडियो